मुझे नहीं पता आप लोगों का वक्त अभी कैसा चल रहा है, बट मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ ये नई स्मार्ट वॉच आप लोगों की डेस्टिनी ज़रूर तय करेगी। Hey everyone, hope you are doing well. My name is Arshad, welcome back to my YouTube channel. Jokes apart यार, यहाँ पे फायरबोल्ट ने अपनी एक और लक्स कलेक्शन की स्मार्ट वॉच लॉन्च कर दी है जिसका नाम है Fire Boltt Destiny. और इस स्मार्ट वॉच में आप लोगों को काफ़ी सारे फीचर्स, बढ़िया डिस्प्ले और यहाँ पे प्रीमियम डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा। तो चलते हैं इसी को करते हैं अनबॉक्स। प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो अंडर 2000 लॉन्च हो रही है ये, और इस प्राइस रेंज में ना जो जो चीज़ें ये प्रोवाइड कर रही है वो अभी आप लोगों को पता लग जाएंगी। आप लोग खुद समझ जाओगे कि कितनी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ये स्मार्ट वॉच है। अनबॉक्स करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा यार, चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अभी कभी लाइक करो, आप लोग बाद में भूल जाते हो। तो कुछ इस तरीके का बॉक्स देखने को मिल जाता है। ऊपर ही आपको वॉच की प्रिंटिंग, ब्रांडिंग और ब्रांड एम्बेसडर देखने को मिलती है। बैक साइड में कुछ फीचर्स लिखे गए हैं जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे बॉक्स कंटेंट की बात की जाए तो सबसे पहले मिल जाता है आप लोगों को एक मैनुअल कार्ड, एक मिलता है वारंटी कार्ड, कुछ सब्सक्रिप्शन भी यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं, एक पोगो पिन वाला चार्जिंग केबल मिल जाना है। एंड ऑब्वियसली ये रही स्मार्ट वॉच जो कुछ इस तरीके की लगती है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रही है। बिल्ड एंड डिज़ाइन पे आते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को सर्कुलर डायल में स्मार्ट वॉच देखने को मिल जानी है। मेटेलिक फ्रेम है विद क्रोम फिनिश जो कि ओवरऑल लुक को काफ़ी ज़्यादा इनहेंस भी कर देता है। बैक साइड में यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट का यूज़ किया गया है। एक साइड स्पीकर, दूसरी साइड माइक मिल जाना है। एक बटन दिया गया है जिसके थ्रू आप लोग मेन मेन्यू में जा सकते हो। काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फिनिशिंग प्रोवाइड की गई है। ट्वेंटी एम एम का स्ट्रैप मिल जाएगा मेटेलिक। बाकी आप लोग आफ्टर मार्केट स्ट्रैप के साथ भी जा सकते हो, चाहे लेदर यूज़ करो या फिर आप यूज़ करो सिलिकॉन। ये स्मार्ट वॉच फीमेल और मेल दोनों के लिए सुटेबल है क्योंकि इसके अलग अलग कलर्स भी आते हैं जो मेल्स के लिए भी हैं और फीमेल्स के लिए भी हैं। ओवरऑल ये भी एक लक्स कलेक्शन की स्मार्ट वॉच है और अपने प्राइस को जस्टिफाई करती है बिल्ड एंड डिज़ाइन में। डिस्प्ले पे आते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को 1.39 इंच की फिनिक्स प्रो जितनी बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, बट काफ़ी बेटर डिस्प्ले है फिनिक्स प्रो से। जी हाँ, थ्री सिक्सटी इंटू थ्री सिक्सटी का पिक्सल रिजोल्यूशन दिया गया है जिसकी वजह से बिल्कुल भी पिक्सलेरेट नहीं होती है, काफ़ी नेचुरल कलर प्रोवाइड करती है। और अगर आप लोग इसको आउटडोर में यूज़ करते हो 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है जिसकी वजह से यहाँ पे भी आप कोई दिक्कत फेस नहीं करोगे। मैंने भी इसको आउटडोर में यूज़ किया और विजिबिलिटी को लेकर एज सच कोई भी दिक्कत अभी तक फेस नहीं करी है। बाकी कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो और काफ़ी पंची कलर प्रोवाइड करती है। यहाँ पे भी देख सकते हो अभी आप कंट्रास्ट, ब्राइटनेस सारी चीज़ें काफ़ी बैलेंस देखने को मिल जाएगी और बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने एक नॉन एमोलेड स्मार्ट वॉच पहन रखी है। तो यार अंडर 2000 के हिसाब से यहाँ पे डिस्प्ले भी बहुत ज़बरदस्त है। एमोलेड नहीं है, नाम नहीं दिया इन्होंने एमोलेड, बट एमोलेड जैसी ही डिस्प्ले देखने को मिलेगी। फीचर्स एंड वॉच यूआई पे अभी डालते हैं एक नज़र। जैसे ही आप नीचे से ऊपर स्वाइप अप करोगे यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। राइट से स्वाइप करने पे विजेट के कुछ शॉर्टकट्स मिलते हैं, जैसा कि फायरबोल्ट की ऑलमोस्ट हर स्मार्ट वॉच में आप देख सकते हो। इसके अलावा ऊपर से नीचे स्वाइप डाउन करते ही सेटिंग के कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पे आप लोग कॉलिंग ऑन ऑफ कर सकते हो, मेन्यू स्टाइल चेंज कर सकते हो, ब्राइटनेस, टॉर्च और सेटिंग। सेटिंग के अंदर यहाँ पे डिस्प्ले में काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आप यहाँ से बहुत सारी चीज़ें इनेबल डिसेबल कर लोगे, vibration and ring, do not disturb, low power mode, Audio, Bluetooth calling, phone calling, यहाँ से आप चीज़ें चेंज कर सकते हो। बाकी यही सारी चीज़ें हैं जो हमेशा आपको Fire Boltt की स्मार्ट वॉचेज़ में देखने को मिलती है। मेन मेन्यू की बात करूँ तो लेफ़्ट से आप जैसे स्वैप करोगे यहाँ से आप मेन मेन्यू में आ जाते हो। इसके अंदर आपको activity, phone call, heart rate, find my phone, sleep tracking, BP monitor, S P O two, exercise यानी कि 123 स्पोर्ट्स मोड मिल जाएंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा होते हैं। साथ ही साथ exercise records, weather forecast, notifications, camera control, music control, A I voice assistant, timer, alarm. Alarm का आप लोग इस स्मार्ट वॉच के थ्रू लगा लोगे, यानी कि आप लोगों को बिल्कुल भी ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्टॉप वॉच, पीरियड यानी female health tracker, flash light, calculator जैसे यूज़फुल फीचर्स भी यहाँ पे दिए गए हैं। साथ ही साथ अगेन सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो ये इसके कुछ फीचर्स थे। इसके अलावा डिस्प्ले पर टच एंड होल्ड करके रखने से आप लोग वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। यूआई भी इसकी काफ़ी स्मूथ है, अभी आप देख लो। यूआई भी इसकी काफ़ी स्मूथ है, अभी आप देख सकते हो। वाटर रेजिस्टेंट में यहाँ पे I P sixty seven की ही रेटिंग दी गई है। बाकी यहाँ पे इतना ही काम करेगी ये, I P sixty eight से थोड़ा बहुत कम काम करती है, बट कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे भी एज सच। बाकी बैटरी बैकअप की बात की जाए तो सात से आठ दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा और काफ़ी सही है यार इतना बैटरी बैकअप। कॉलिंग के साथ दो से तीन दिन का ही बैटरी बैकअप देती है ये स्मार्ट वॉच। एक्यूरेसी पे आते हैं तो इस स्मार्ट वॉच को पहनकर मैंने इसका हार्ट रेट टेस्ट किया और कंपेयर किया अपने ऑक्सीमीटर से। अभी आप देख सकते हो एट दी एंड जो रिजल्ट निकल कर आया, पहले तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेती है, बट जो लास्ट में रिजल्ट निकल कर आया है वो मैं ठीक ठाक कहूँगा, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा बेकार भी नहीं है। यहाँ पे थोड़ा बहुत फ़र्क देखने को मिलता है। बाकी एस पी ओ टू में भी ठीक ठाक काम कर जाती है ये स्मार्ट वॉच, और यहाँ पे भी कभी कभी फुल्ली मैच हो जाती है रीडिंग इसकी ऑक्सीमीटर से और कभी कभी नहीं होती है। अभी आप देख सकते हो ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। स्टिल मैं यही कहूँगा यार, स्मार्ट वॉचेज इतनी ज़्यादा रिलायबल नहीं होती है, तो ज़्यादा रिलाई मत रहा करो, सीरियस सिचुएशन में डॉक्टर से ही कंसल्ट किया करो। चलते हैं फटाफट Fire Boltt Destiny की कॉलिंग क्वालिटी को टेस्ट करते हैं। हाँ भाई क्या हाल है?
भाई बढ़िया है, तू सुना क्या हाल है?
बस बढ़िया। कहाँ है, घर है या फिर गया वहाँ?
घर पे ही हूँ।
घर पे ही है। तो सही आ रही है क्या आवाज़?
अच्छा हाँ सही आ रही है आवाज़ तो बढ़िया आ रही है।
कोई दिक्कत तो नहीं है ऐसे कुछ कटवट के तो नहीं आ रही है, दूर से तो नहीं आ रही?
नहीं नहीं सही आ रही है बिल्कुल, फोन से बात कर रहा है जैसे ऐसी आ रही है।
अच्छा चल यही पूछ रहा था। ठीक है मिलते हैं।
ठीक।
होप करता हूँ आप लोगों को कॉलिंग क्वालिटी का एक आइडिया मिल गया होगा। मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आप लोगों को कॉलिंग क्वालिटी इसकी कैसी लगी। आते हैं कंक्लूजन पे और बात करते हैं क्या आप लोगों को Fire Boltt Destiny स्मार्ट वॉच लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। देखो यार, जिस प्राइस रेंज पे ये लॉन्च हुई है मेरे हिसाब से वर्थ बाइंग है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बेहतरीन डिस्प्ले, खासकर यार यहाँ पे फीमेल्स के लिए ये बहुत ज़बरदस्त स्मार्ट वॉच निकल कर आती है और काफ़ी सारे मेल्स भी थोड़े पतले स्ट्रैप वाली स्मार्ट वॉचेस को पसंद करते हैं, तो डेफिनेटली ये स्मार्ट वॉच उन लोगों के लिए भी है। इसके अलावा मैंने सारी चीज़ें आप लोगों के सामने इसलिए भी रखी है ताकि आप लोग खुद भी एक डिसीजन ले पाओ। मुझे जो इस स्मार्ट वॉच में सबसे बढ़िया चीज़ें लगी है वो बता देता हूँ। एक तो इसकी जो फिनिशिंग है वो बहुत ज़बरदस्त लगी है। सेकेंडली इसकी जो डिस्प्ले है वो भी बहुत तोड़ है। इसके अलावा छोटे मोटे फीचर्स भी इसमें बहुत सारे हैं जो मैंने आप लोग को ऑलरेडी दिखा दिए। अगर आप लोग इस स्मार्ट वॉच में इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके चेकआउट करना मत भूलना। तो बस यार यही थी आज की वीडियो। होप करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब तो करके जाना यार। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
बाय।